सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल शान चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेक्नोलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए तो दोस्तो आज में लेकर है कुछ ऐसी नियूस जो किसी के लिए हो सकते है गुड नियूस या किसी के लिए हो सकते है बैड नियूस तो मैं बात करने वाला हूँ टेलीकॉम इंडेस्ट्री जैसे एटल वोड़ फ़न आइडिया के निव अपडेट के बारे में तो आप इस आज में बात करने वाला हूँ टेलीकॉम इंडेस्ट्री के नए अपडेट के बारे में जो कि काफी लोगों को नहीं पता कि उनका अनलिमिटेट रिचार्ज अभी तक चालू होगा तो दोस्तो एटल वोड़ फोन और आइडिया ने अपना नया प्लैन कुछ ऐसा लाया है कि उन्होंने 20, 30, 40, 50 या फिर 100 का रिचार्ज बन करती है जो कि नॉर्मल रिचार्ज था तो दोस्तो पहले क्या होता था कि कस्टमर्स अपनी मर्जी से रिचार्ज करा सकते थे जैसे कि 20, 30, 40, 50 या फिर 100 का तो दोस्तो वो चलता था अनलिमिटेट तो अब ऐसा नहीं होग आपको कराना ही पड़ेगा company के plan या best offers आपके mobile number पे तो आपको वही कराना पड़ेगा तो जैसे कि मैं एक example दू कि पहले आप कराते थे 50 रुपीज का recharge जिसमें आपको मिलेगा 38 या 39 का कुछ recharge मिल जाता था तो आप उसको unlimited use कर सके तो अब ऐसा नहीं होगा तो दोस्तो अगर मैं idea company का आपको एक offer बताओ तो अगर आप कराओगे 35 रुपीज का recharge तो आपको मिलेगा 26 रुपीज stock time प्लस 100 MB data जो कि valid होगा 28 days के लिए आप use करो या ना use करो वह आपपे depend है तो दोस्तो इस तरह से एटल वोड़ाफोन ने लाए है कुछ नहीं plan तो दोस्तो जिवा आने से पहले एटल वोड़ाफोन idea के काफी customer हुआ करते जो कि अभी भी है वो इसलिए है कि उनका number शायद bank में link किया हो या फिर हो सकता है cylinder के लिए हो या फिर हो सकता है कि उनका number बहुत पुराना जो कि बहुत viral हो चुका है तो उसमें वो users ऐसा करते थे कि उसमें 50 rupees का recharge कराते थे जो कि उसमें 3 मेने में सिर्फ 3 या 5 मिनीट ही बात करते थे तो एटल वोड़ाफोन idea चाहते है कि आप उनके permanent customer बने रहे इसलिए उन्होंने सभी plan बन कर दिये और लाए है unlimited का plan जो कि valid होगा 28 days के लिए ना कि unlimited तो दोस्तों अगर मेरी ही वीडियो आपको पसंद आए है तो प्रीस इस गो like करो, share करो and subscribe जरूर करो